For example, we say multiple team members are there and they are actually just provisioning the uh, infrastructure. So how do we handle it?
Hello दोस्तों, आप सबका स्वागत है TrainwithShubham चैनल पे। और आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Terraform में स्टेट मैनेजमेंट के बारे में। अब ये स्टेट मैनेजमेंट कैसे होती है, लोकल पे होती है, GITHUB पे होती है या फिर Remote Backends पे होती है? अगर होती भी है तो उसमें ये State Locking क्या होता है भैया? दोस्तों ये सारे इंटरव्यू क्वेश्चंस है कि Remote Backends क्या होता है, State Locking क्या होता है Terraform में। तो आज की वीडियो में हम लोग इन डेप्थ देखने वाले हैं विथ हैंड्स ऑन tutorial कि ये स्टेट मैनेजमेंट क्या होता है। ऐसे इमेजिन करो कि आपने एक इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोविजन किया EC2 का, ठीक है, आपने एक EC2 instance बना दिया अपने लोकल से। अब जब भी आपने Terraform के थ्रू ये चीज बनाई, क्योंकि आप इससे पहले की वीडियोस देख चुके हो, Terraform की Playlist देख चुके हो, TerraWeek Challenge में भी शायद आपने पार्ट लिया होगा, तो आपको पता है कि एक EC2 instance कैसे बनाता है। तो आपने Terraform के थ्रू EC2 instance बना दिया है। अब आपने क्या किया, उस चीज का आपको मिला एक TF state file, ठीक है, TF state file. अब ये TF state file क्या करती है, ये EC2 instance running है नहीं, इसकी आईपी एड्रेस क्या है, इसमें कितनी रैम है, हाँ, बेसिकली इसका जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर के डिटेल्स है वो सब इसमें मेंटेन करके रखती है और इसकी स्टेट को मेंटेन करके रखती है। ये तो इंस्टेंस किसने क्रिएट किया, मैंने। मेरा नाम क्या है, TrainwithShubham. अब हमारे भैया दोस्त एक और है जिनका नाम है बब्बन। अब बब्बन के दिमाग में क्या आया कि भैया ये जो EC2 instance है इसको एक नहीं दो करना है अपने को, एक नहीं हमें दो EC2 instance create करना है और सेम प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हैं मैं और बब्बन। अब बब्बन ने भी सेम प्रोजेक्ट सेम EC2 को चेंज कर दिया, बट मेरे TF state में जो मेरा Terraform का स्टेट है उसमें तो इंस्टेंसेस एक ही है। बब्बन के पास जो Terraform का स्टेट है उसमें उसके पास दो इंस्टेंसेस है, ये तो गड़बड़ हो गई। तो ऐसे तो हम लोग मैनेज नहीं कर पाएंगे ना हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर, हमारी सुने या बब्बन की सुने। तो ये बेसिकली एक कॉमन इश्यू आता है कि जब मल्टीपल DevOps इंजीनियर्स काम कर रहे होते हैं तो स्टेट मैनेजमेंट थोड़ा सा टफ हो जाता है। इस चीज का सोल्यूशन है state locking and remote backends. अब अगर आपको स्टेट फाइल को स्टोर ही करना है तो हमारे पास एक बहुत ही प्यारा सा सोल्यूशन है, गिट। गिट में स्टोर कर लो, जिससे कि आपका इंफ्रास्ट्रक्चर वर्जन कंट्रोल्ड रहेगा। कल को TrainwithShubham ने चेंज किया या बब्बन ने चेंज किया, रहेगा तो एक ही जगह पे, तो इससे हम लोग कभी भी यूज कर सकते हैं। बट हम लोग गिट नहीं यूज करते दोस्तों। ये एक इंटरव्यू क्वेश्चन है कि why you don't use Git in Terraform state management, क्योंकि आप अपने इंफ्रास्ट्रक्चर की स्टेट नहीं चाहते हो ना कि वर्जन कंट्रोल को पता चले या फिर पब्लिक रिपो तो दुनिया को पता चले, तो कभी भी गिट यूज नहीं करते हैं। इंस्टेड हम लोग Remote Backend यूज करते हैं, जैसे कि AWS S3, ठीक है, AWS S3 is a good remote backend. जैसे कि HashiCorp का कॉन्सुल, कंसोल यूज कर सकते हो, Terraform क्लाउड यूज कर सकते हो। ऐसे बहुत सारे Remote Backends हैं जो आप यूज कर सकते हो और अपने स्टेट को मैनेज कर सकते हो। तो आज की वीडियो में हम लोग Remote Backend बनाने वाले हैं AWS S3 पे। तो चलो स्टार्ट कर देते हैं, जरा देख लेते हैं कि क्या चल रहा है हमारा यहाँ पे। ओके, तो ये तो चलो TWS TerraWeek Challenge आ गया है। आई होप आप लोगों ने चैलेंज ले ही लिया होगा, अगर नहीं लिया तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जरूर देखिएगा। तो मैंने एक इंस्टेंस क्रिएट कर दिया है टेरावीक डे 4 नाम का, जिसके अंदर हम लोग अपना Remote Backend बनाने वाले हैं। तो इस इंस्टेंस को कनेक्ट कर लिया है मैंने इधर पे, ये जो मेरी रिपोजिटरी अभी मैं दिखा रहा था ना, ये वाली, इसको मैंने क्लोन कर लिया यहाँ से, ठीक है। तो ये मैंने क्लोन कर लिया। जैसे ये ट्यूटोरियल खत्म होगा आपके पास ये पूरा Terraform का कोड भी मिलेगा, ठीक है। बट Terraform का ये जो ट्यूटोरियल है पूरा एंड तक देखना। तो सी डी टेरावीक, अब मैं क्या करूंगा, एक यहाँ पे डे 4 नाम का फोल्डर बना देता हूँ, M K D I R day 4, ठीक है। अब मैं इसमें क्या करूंगा, मैं इसमें कुछ रिसोर्सेज बनाऊंगा, ठीक है। तो M K D I R remote infra, मैं एक इंफ्रा बना दूंगा। अब इस इंफ्रा में मैं क्या-क्या बनाऊंगा, समझते सबसे पहले कि Remote Backend में जो आप S3 के थ्रू करते हो उसमें होता क्या है। सबसे पहले आपका S3 बकेट होता है और आपका DynamoDB टेबल होता है। अब लेट्स से मैं हूं और यहाँ पे कौन है, बब्बन है, ठीक है। ये train with shubham है और यहाँ पे ये हमारे है बब्बन, बीबी बोल देते हैं उसको, ठीक है। अब ये मेरी इंफ्रास्ट्रक्चर की फाइल है, ओके, ये मेरी Terraform की इंफ्रास्ट्रक्चर की फाइल है। जब भी मैं कुछ भी कॉन्फ़िगरेशन फाइल, ये जो मेरी टीएफ फाइल है, कुछ भी चेंज करूंगा तो इसका जो भी स्टेट है वो स्टोर होगा S3 बकेट में। आप बोलोगे कि जैसे GITHUB पे स्टोर हो रहा था वैसे ही S3 बकेट में स्टोर हो रहा है, फर्क क्या है? फर्क क्या है, जब भी मैं इस फाइल को चेंज करके इसकी स्टेट को बदलूंगा, S3 एक ट्रिगर भेजेगा किसको, DynamoDB टेबल को, और यहाँ पे एक लॉक आईडी जनरेट होगी, ठीक है, लॉक आईडी जनरेट होगी कि भैया इस Terraform के स्टेट को ये train with shubham का यूजर अभी चेंज कर रहा है। और जब भी ये लॉक आईडी यहाँ पे प्रेजेंट रहेगी, कोई भी, कोई भी इसको चेंज नहीं कर सकता। तो बब्बन चाहे जितना हाथ पांव मार ले इस फा-, फाइल को चेंज करने के लिए, अगर यहाँ पे लॉक आईडी है तो आप बब्बन नहीं चेंज कर सकते। इस तरह से आप अपनी स्टेट मैनेजमेंट करते हो। अब आपको ये चीज भले ही समझ में ना आई हो, मैं डेमो के थ्रू दिखा देता हूं। तो सबसे पहले अपने को क्या चाहिए, एक S3 बकेट चाहिए और एक DynamoDB टेबल चाहिए। तो चलो बना देते हैं। कैसे बनाएंगे भैया, हम लोग बनाएंगे ये सब चीजें यूजिंग Terraform. तो vim terraform dot tf। तो सबसे पहले जब भी आप Terraform फाइल बनाते हो, लेट्स से आप AWS का इंफ्रास्ट्रक्चर बना रहे हो तो आप AWS यूज करो। तो एक Terraform ब्लॉक मैं बना देता हूं जिसके अंदर मैं डालूंगा रिक्वायर्ड प्रोवाइडर्स, और मेरे रिक्वायर्ड प्रोवाइडर्स क्या-क्या होंगे, AWS होगा, AWS होगा और AWS की जो भी सोर्स और वो सब मैं दे दूंगा। तो प्रोवाइडर्स का सोर्स है हाशिकॉर्प, अ, AWS और इसका वर्जन है one, अ, four point six six dot one. और एस्केप कोलन डब्ल्यू क्यू करके मैं अपना Terraform का मैंने बेसिकली क्या कर दिया है, एक रिक्वायर्ड प्रोवाइडर्स बोल दिया कि मैं AWS use करने वाला हूं, और ये करके मैं Terraform इनिट कर दूंगा। इससे क्या हो जाएगा, मेरे जितने भी प्रोवाइडर प्लगइन्स है वो मैं सेटअप कर लूंगा। ये फर्स्ट स्टेप होता है आपका कोई भी इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने के लिए। अब मैं क्या करूंगा, रिसोर्सेज बना दूंगा, ठीक है, रिसोर्सेस डॉट टी एफ एक रिसोर्सेज बना दूंगा। रिसोर्सेज में मुझे क्या चाहिए, सबसे पहले हाँ मुझको बताना भी पड़ेगा कि अपना जो प्रोवाइडर्स डॉट टी एफ भी बना लो। प्रोवाइडर्स डॉट टी एफ क्या है, लेट्स से मेरा प्रोवाइडर है AWS। अब AWS कौन से रीजन में मैं चाहता हूं चले, तो मैं चाहता हूं कि वो रीजन यूएस ईस्ट 1, ये जितने भी बैच 1, बैच 2, बैच 3 सारे लोग जानते हैं मेरा फेवरेट, अ, है यूएस ईस्ट 1। AWS को कैसे समझेगा और Terraform को कैसे समझेगा कि AWS से कनेक्ट करना है, तो मैंने AWS configure ऑलरेडी करके रखा हुआ है, तो मेरी सीक्रेट की, एक्सेस की आईडी सब इधर पड़ी हुई है, ठीक है। आई होप आपने पुराने वीडियोस देखे हुए हैं। अब प्रोवाइडर्स हो गया है, रिसोर्सेज बनाते हैं, ठीक है। तो V I M, uh, resources dot T F मैं क्या बना रहा हूं, मैं यहां पे चाहता हूं कि मेरे पास आए एक S3 बकेट, कौन सी, ये वाली, और एक DynamoDB टेबल। रिसोर्स ब्लॉक कौन सा मैं बनाना चाहता हूं, एक, अ, AWS S3 bucket, ठीक है, AWS S3 bucket, जिसको मैं रिसोर्स का नाम दे दूंगा माय S3 bucket. इस बकेट का मैं नाम कुछ दे दूंगा, तो bucket is equal to TerraWeek demo state bucket. Okay, TerraWeek demo state bucket, और बस बन गया बकेट। इतना ही इजी होता है बकेट बनाना। और मैं रिसोर्स बना दूंगा क्या, AWS DynamoDB table, और इसका नाम मैं दे दूंगा माय डायनामो टेबल, ठीक है। और DynamoDB टेबल बनाने के लिए आपको क्या-क्या चाहिए होता है, सबसे पहले टेबल का नाम चाहिए होता है, तो name is equal to TerraWeek demo state table. ये जो DynamoDB टेबल होता है उसका एक बिलिंग मोड रहता है, जो पे पर रिक्वेस्ट के हिसाब से हम लोग बिलिंग कराते हैं, क्योंकि भैया जितनी बार यू हम करेंगे उतनी बार यूज होगा। तो बिलिंग मोड कितना, पे पर रिक्वेस्ट के हिसाब से हम लोग यूज कर लेंगे। अभी इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज होती है हैश की, ठीक है। तो हैश की हम लोग यूज करेंगे। जैसे मैंने बताया था यहाँ पे कि एक लॉक आईडी नाम की की होती है जो अपडेट होती है, तो हैश की मैं बता दूंगा लॉक आईडी, ठीक है। लॉक आईडी नाम की मैंने हैश की बना दी, और ये जो हैश की होगी ये सारे एट्रीब्यूट्स होते हैं। तो एट्रीब्यूट क्या है, मेरी की है और की का डेटा टाइप है, ठीक है। तो मेरी की है क्या, लॉक आईडी, और मेरी की का टाइप है, टाइप क्या है, स्ट्रिंग है। अब ये हो गया मेरा name, billing mode, hash key, attribute, key type, सब हो गया, ठीक है। अब ये करके मैं क्या कर दूंगा, मेरा DynamoDB टेबल और S3 bucket मैं बना दूंगा। ये हो गया। अब Terraform प्लान करके मैं देखता हूं कि मेरे क्या-क्या चीजें बनने वाली है। देखते हैं भैया क्या-क्या चीजें बनने दोगे आप। Terraform क्या हो गया, argument name key is not expected here. ओ आ, समझ गया। तो वो बोल रहा है the argument name is required but key. अरे यार कोई बात नहीं, बट ये Terraform को मुझे ये बहुत सही बात लगती है ना, वो बता देता है कि भैया आपको एरर क्या है, उस एरर को फिक्स कैसे करना है। तो कर दिया फिक्स। अब देखते हैं Terraform अब और क्या एरर बताता है। तो Terraform प्लान, ओके, दो चीजें ऐड होने वाली है, S3 bucket और आपका DynamoDB टेबल। सो सही लग रहा है मुझको, तो Terraform अप्लाई कर देते हैं, जिससे कि मेरा जो Remote Backend का जो टेबल और S3 bucket है वो एटलीस्ट बन जाए। तो yes, okay, so S3 bucket, uh, creating, DynamoDB table creating. Okay, तो दो रिसोर्सेज मस्त अपने क्रिएट हो चुके हैं। तो जरा चेक कर लेते हैं, वैसे भरोसा पूरा है बट चेक कर सकते हैं ना बकेट्स में जाके। टेरा वीक डेमो स्टेट आ गया है, और अमेजॉन, अ, DynamoDB में टेबल्स में जाके देखते हैं कि TerraWeek डेमो स्टेट टेबल भी आ चुका है। तो दोनों चीज बन चुके हैं, इसमें पार्टीशन की लॉक आईडी भी बन चुकी है। तो अपना स्टेट मैनेजमेंट के लिए जितनी चीजें रिक्वायर्ड थी वो बन चुकी है। तो अपना भैया ये काम तो खत्म हो चुका है। तो ये देख सकते हो Terraform टीएफ स्टेट, ये स्टेट कौन सी है पता है, ये लोकल में है, तो आपका इंफ्रास्ट्रक्चर बन गया है। अब मैं आपको क्या दिखाऊंगा कि Remote Backend को यूज कैसे करते हैं। तो एक अलग फोल्डर में आ जाऊंगा, मैं बोल दूंगा M K D I R remote demo. तो मैं Remote Backend का आपको अभी डेमो बना के दिखाता हूं। तो रिमोट डेमो, ठीक है। अब मैं क्या करता हूं, वी आई एम फिर से एक, ये दूसरा, ऐसा समझ लो कि मैंने एक इंफ्रास्ट्रक्चर बना दिया जिससे कि मेरा Remote Backend बन जाए। तो ये जो था ना, ये Remote Backend वाला पार्ट, ये अपना हो चुका है, ठीक है, ये हो गया है, ये बन गया है। तो Remote Backend के लिए क्या चाहिए था, S3 bucket चाहिए था और आपका, डेमो स्टेट टेबल चाहिए था, DynamoDB टेबल, ये बन गया। अभी मैं आपको दिखाने वाला हूं कि State Locking कैसे होगी। सो, यहाँ पे मैं एक फाइल बना दूंगा जिसका नाम होगा vim terraform dot tf। ये मैं क्यों बना रहा हूं? क्योंकि मैं चाहता हूं कि एक नया प्रोजेक्ट है ना, तो सब कुछ आपको एक नया सा दिखाने का ट्राई कर रहा हूं। तो यहाँ पे सेम वही चीज रहेगी, अपना रिक्वायर्ड प्रोवाइडर्स रहेंगे, इसमें एक नई चीज ऐड हो जाएगी। हम क्या चाहते हैं, State Locking चाहते हैं ना, तो इसके लिए Remote Backend चाहिए होगा। तो Terraform में अगर आपको Remote Backends इंप्लीमेंट करना है तो यहाँ पे आपको एक ब्लॉक लिखना पड़ता है जिसका नाम होता है बैकएंड, और वो हम लोग चाहते हैं कि S3 में हो तो S3 में हम लोग कर देंगे। और इस ब्लॉक के अंदर कुछ रिक्वायर्ड चीजें होती है, जैसे बकेट का नेम, तो बकेट इज इक्वल टू, अब आपका बकेट का नाम क्या है, तो मेरा बकेट का नाम है ये टेरावीक डेमो स्टेट बकेट, तो ये मेरा हो गया बकेट का नाम। इसको डाल दो डबल कोट्स के अंदर। ये वो बकेट है जो आपने इससे पहले प्रोविजन किया था, ओके, बैकएंड इंफ्रा के लिए। अब मैं क्या चाहूंगा, मैं इस, अ, जो Terraform की जो स्टेट होगी ना उसको जहां पे स्टोर करूंगा उस चीज की नाम क्या होगा, तो स्टेट का नाम या फिर स्टेट फाइल का नाम, तो उसको की बोलते हैं। जब भी आप S3 में कोई भी ऑब्जेक्ट डालते हो उसको की बोलते हैं। तो generally terraform dot T F state नाम से एक की बना दो। और इसके बाद आपको क्या करना है, आपको रीजन भी डालना पड़ेगा कि ये ब-, पूरा Remote Backend कौन से रीजन में जाएगा। तो region is equal to U S east one, तो आपका बैकएंड पूरा यूएस ईस्ट 1 पे है। और DynamoDB टेबल का भी नाम, अ, रखना पड़ेगा, तो DynamoDB टेबल का नाम भी रखना पड़ेगा। जरा देखते हैं DynamoDB टेबल का नाम क्या था, टेरावीक डेमो स्टेट टेबल। तो ये उठा के इधर पटक दो। तो बेसिकली आपने क्या किया है, जो आपने अपना इंफ्रास्ट्रक्चर बना दिया था उसको आपने बस यूज कर लिया है, ठीक है। जो आपने बकेट बना दिया था उसको और जो आपने DynamoDB टेबल बना दिया था उसको आपने यूज कर लिया और बस escape colon W Q enter. अभी देखो, अब मैं जब Terraform इनिट करता हूं तो क्या होता है, देखो, initializing the backend, successfully configured the backend S3, Terraform will automatically use this backend. मतलब अगर आप यहाँ पे कोई भी रिसोर्स बनाते हो तो उसकी जो स्टेट फाइल थी ना वो लोकल में नहीं रहेगी। अब देखो, इससे पहले जो मैंने, अ, Remote इंफ्रा से Terraform के थ्रू इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया था, उसकी स्टेट फाइल देखो terraform dot T F state इधर है, लोकल में है। बट जो मैंने cd remote demo आपको दिखाया था ना, डेमो, ये इसकी स्टेट फाइल इधर नहीं बनाएगी। मैं दिखाऊं आपको एक छोटा सा एग्जांपल, vim main dot T F, जहां पे मैं एक छोटा सा EC2 बनाऊंगा, ठीक है। तो प्रोवाइडर्स AWS ये मैंने एक ही फाइल में लिख दिया, आप चाहो तो अलग-अलग फाइल में भी लिख सकते हो। तो region is equal to U S east one. ये क्यों कर रहा हूं मैं, क्योंकि मैं चाहता हूं कि मेरा जो A W S E C two instance है वो U S ईस्ट 1 में बने भाई। तो मैं एक ई सी टू इंस्टेंस बना दूंगा जो कि एक रिसोर्स है। तो resource A W S instance, okay, A W S instance जिसका नाम मैं दूंगा माई ई सी टू इंस्टेंस। तो ये रिसोर्स नेम है। आई होप आपको ये सारी चीजें समझ में आ गई होगी कि रिसोर्स ब्लॉक क्या होता है, रिसोर्स टाइप क्या होता है, रिसोर्स नेम क्या होता है। अब मैं यहाँ पे ए एम आई यूज कर लूंगा। ए एम आई मेरे पास एक रखी हुई है उबंटू की, तो वो मैं यूज कर लेता हूँ ए एम आई। अब ये ए एम आई कहाँ से मिलती है? अरे पुराने ट्यूटोरियल्स देखो, तो आपको लॉन्च इंस्टेंसेस पे जाना है और जब उबंटू पे जाते हो तो यहाँ पे आपको ए एम आई I D मिलती है। बस ये मैंने कॉपी करके ना इधर पटक दी है और कुछ नहीं किया है। अब मैं क्या करूंगा, इंस्टेंस टाइप ले लूंगा, कौन सा, इंडियन है भाई, टी टू डॉट माइक्रो, और इसके बाद मैं इसको एक नाम दे दूंगा बढ़िया सा टैग्स में कि भैया ये मेरा जो नाम है, अरे एनिमे नहीं रे, नेम क्या करेंगे इसका नाम, आ, इसका नाम कुछ तो ऐसा दे देता है, TerraWeek instance, okay, TerraWeek instance, escape colon W Q enter. अभी मैंने एक बढ़िया सा इंस्टेंस बना दिया है यूजिंग Terraform. अब मैं जब करता हूं Terraform प्लान तो देखते हैं कि कुछ गड़बड़ वड़बड़ तो नहीं हो गई है। ये क्या कर दिया, Terraform, क्या बात है, Terraform प्लान, ओके, Terraform, अरे क्लोजिंग ब्रैकेट्स नहीं लगाया, तो Terraform टीएफ में Remote देखो बैकएंड बंद कर दिया, रिक्वायर्ड प्रोवाइडर बंद कर दिया, बट जो ऊपर Terraform का जो ब्रैकेट है ना वो किया ही नहीं बंद, अभी बंद हो गया है। तो इसलिए एक आपको एक और टूल होता है Terraform वैलिडेट, इससे भी आपका पूरा समझ में आ जाता है कि आपने ऐसे मेरी तरह कुछ गड़बड़ वड़बड़ तो नहीं कर दिया है। तो success the configuration is valid, क्या बात है। तो Terraform प्लान करके देख लो, पूरा प्लान करके कि आपका इंस्टेंस बनेगा या नहीं बनेगा। चलो वेट कर लेते हैं, तो एक चीज ऐड हो जाएगी, गुड। तो Terraform अप्लाई कर देता हूं मैं, तो जो मेरी इंस्टेंस ऐड होने वाली थी वो अप्लाई करके ऐड हो जाएगी। तो यस, अभी देखो मेरा इंस्टेंस क्रिएट हुआ, तो मतलब इंस्टेंस की स्टेट भी मैनेज होनी चाहिए। स्टेट कहाँ मैनेज होगी पता है, मैं बताता हूँ। ये जो आपका S3 बकेट है ना, ये S3 बकेट अभी जिस पूरा खाली लग रहा है ना, बिल्कुल खाली है, ये एक बार जब ये इंस्टेंस क्रिएट हो जाएगा ना, देखना क्या होगा, आपकी जो स्टेट होगी ना, स्टेट फाइल, वो लोकल में नहीं होगी, वो Remote Backend में होगी। ये अपना प्रॉमिस है भैया, क्योंकि अपने पूरा ट्यूटोरियल में कितना आधे घंटे का ट्यूटोरियल है, बट पूरा शिद्दत से बताया एक एक स्टेप कि जिससे कि आपको दिक्कत ना हो। तो apply complete resource added, L S करके देखो, Main dot T F है, Terraform डॉट टी एफ है, बट टी एफ स्टेट तो है ही नहीं भैया। टी एफ स्टेट कहाँ है? टी एफ स्टेट हमारे Remote Backend में है। तो अगर रिफ्रेश करोगे तो टी एफ स्टेट इधर है। तो इस तरह से आप Remote Backend को कॉन्फ़िगर कर सकते हो। अभी आपको मैं दिखाऊं State Locking. लिस्ट टेबल में जाओ, Terraform जो आपका टेबल है ना, इसमें जाके एक्सप्लोर टेबल आइटम्स में करो। लॉक आईडी है, लॉक आईडी में एक, एक हैश की रखी हुई है, ठीक है, इसका ये कुछ तो डाइजेस्ट है। अभी देखो, अभी देखो मस्त। तो अभी मैं क्या करूंगा, अपना जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको चेंज करके देखता हूं। तो V I M main dot T F और यहां पे मैं एक मस्त सा count is equal to 2 कर देता हूं, ठीक है। Escape colon W Q Terraform apply enter. अभी देखो जैसे ही मैं अप्लाई कर रहा हूं, ठीक है, जैसे ही मेरा इंस्टेंस अप्लाई हो रहा है, देखो वो क्या बोलता है, रिफ्रेशिंग स्टेट। तो ये ना स्टेट को रिफ्रेश कर रहा है, यस कर दूंगा मैं, यस। अभी देखो जैसे ही स्टेट बढ़ रही होगी ना, यहाँ पे मेरे बकेट्स में देखो एक मस्त सा आइटम आ गया होगा, देख रहे हो, एक नया आइटम आ गया जिसमें इन्फो में वो बता देता है कि भैया ऑपरेशन अप्लाई कर रहा है, कौन अप्लाई कर रहा है, उबंटू अप्लाई कर रहा है। और उस टाइम पे, जितने टाइम पे ये चीज है, ये जो लॉक आईडी है ना है, कोई और आके अप्लाई नहीं कर सकता। देखो स्टिल क्रिएटिंग है ना, तो अगर मैं कहीं और से अपने स्टेट को चेंज करने की कोशिश करूंगा ना, वो नहीं अलाउ करेगा। क्यों पता है? क्योंकि यहां पे एक लॉक पड़ा हुआ है, यहां पे टेराफी, टेरावीक डेमो स्टेट बकेट में लॉक है। इस चीज को बोलते हैं क्या, State Locking. तो ये पता नहीं क्यों आ नहीं रहा है, तो State Locking बोलते हैं, और ये होती है आपका Remote Backends के थ्रू। तो अप्लाई कंप्लीट। अब कल को कोई भी आके आपके स्टेट को छेड़छाड़ नहीं कर सकता, क्योंकि आपके पास है एक Remote Backend जो किसमें है, अपना मस्त S3 में Terraform की स्टेट है और उसका जो लॉक है वो अपना DynamoDB टेबल में है। आप चाहो तो Terraform state लिस्ट करके आप अपनी स्टेट को देख सकते हो। और ये स्टेट कहां से आ रही है पता है? ये स्टेट डायरेक्टली S3 से रीड कर रहा है। क्यों? क्योंकि आपके पास लोकल में कोई स्टेट नहीं है। तो अगर आपको इसकी स्टेट को देखना है तो आप एक कमांड डाल सकते हो, Terraform state पुल, और ये क्या करेगा पता है, S3 से आपकी पूरी स्टेट लेके आ जाएगा। तो आपकी ये पूरी स्टेट है, ये आपकी आईडी है। तो ये सारी चीजें ना GITHUB पे नहीं डाल सकते क्योंकि सिक्योरिटी आ जाती है। तो I hope आज के वीडियो से आपको समझ में आ गया होगा कि Terraform में Remote Backends क्या होता है और आपकी स्टेट मैनेजमेंट कैसे करते हो, State Locking कैसे करते हो। I know थोड़े एडवांस टॉपिक्स है, बट जरा हैंड्स ऑन करके देखना, आपको पक्का समझ में आ जाएगा। तो यहां तक वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। देखते रहिए train with Shubham channel. Thanks for watching.